तो यार हम लोग बना रहे थे streaming app with the help of Spring Boot और हम लोगों ने ऑलरेडी दो वीडियो कवर कर लिया था, पहले इंट्रोडक्शन वीडियो एंड then हम लोगों ने वीडियो का मेटा डेटा कैसे हम लोग स्टोर करते हैं उसके बारे में काफ़ी डिस्कशन किया था, साथ ही साथ में हमने कोड करके दिखाया था। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और चलते हैं वीडियो को अपलोड करते हैं। भाई वीडियो को स्ट्रीम करने के लिए सबसे पहले हमारे सर्वर पे वीडियो होनी चाहिए, तो एक अपलोडिंग का तरीका बनाते हैं जिसकी हेल्प से हम लोग वीडियो को अपलोड कर पाएँ। तो दो स्टेप में है सिंपल, सबसे पहले हम एपीआई बनाएंगे एंड then उसका फ्रंट एंड बनाएंगे, वहाँ से हम वीडियोज़ को अपने सर्वर पर अपलोड कर पाएंगे। अगर आप मोनोलिथिक आर्किटेक्चर फॉलो करो तब तो आपको उसी प्रोजेक्ट में एक सर्विस बनानी पड़ेगी, अदरवाइज अगर आप माइक्रो सर्विसेज आर्किटेक्चर फॉलो कर रहे हो, micro services design pattern, so in that case आप क्या कर सकते हो, एक अलग से माइक्रो सर्विसेज बना सकते हो जो वीडियोस को अपलोड करेगी एंड अगर प्रोसेसिंग वगैरह जरूरत होगी तो वीडियो को प्रोसेस करने में हेल्प करेगी। सो, अभी क्योंकि हम लोग मोनोलिथिक आर्किटेक्चर पे काम कर रहे हैं तो हम लोग क्या करेंगे, एक एंड पॉइंट बना लेंगे, उसी एंड पॉइंट के थ्रू हम वीडियोस को अपलोड कर पाएंगे। ओके चलो भाई वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये प्लेलिस्ट एक्सेस करनी है क्योंकि ये बहुत इंटरेस्टिंग प्लेलिस्ट होने वाली है, तो आप नीचे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दे दूंगा, वहाँ से जाकर एक्सेस कर सकते हो। साथ ही साथ मैं पूरा Source Code की लिंक भी दे दूंगा, वहाँ से आप एक्सेस कर सकते हो Source Code जो मैं कोड करता जा रहा हूँ। चलो भाई वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, हम लोगों ने अपने पिछले वीडियो के अंदर हम लोगों ने ये सर्विसेज बनाई थी एंड अगर आप देखो तो हमने एक इंटरफेस बनाया था और इस इंटरफेस के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट मेथड्स डिफाइन कर दिए थे। जैसे एक सेव मेथड है जो वीडियो को सेव कर रहा होगा, एक हमारे पास मेथड था गेट जो सिंगल वीडियो को गेट कर रहा होगा, एक गेट बाय टाइटल था, अगर आपके पास टाइटल है तो वीडियो को कैसे गेट करेंगे, एक था गेट ऑल जो सारी वीडियोस को गेट करेगा। एंड डिपेंडिंग अपॉन कि आप कौन सा लॉजिक इंप्लीमेंट करना है आपको, उस हिसाब से आप यहाँ पे मेथड्स को आप जस्ट मतलब आप ऐड कर लीजिए, डिलीट कर लीजिए या अपने हिसाब से मैनेज कर लीजिए। उसके बाद हमने वीडियो सर्विस इंप्लीमेंटेशन बनाई थी जिसके अंदर हमने उन मेथड्स की इंप्लीमेंटेशन देने के लिए सर्विस इंप्लीमेंटेशन क्लास थी। सो हम एक एक करके इंप्लीमेंटेशन क्लास देंगे। और सबसे पहले हमें अब हमें अभी रिक्वायर्ड है किस किस क्लास की, आ, किस क्लास के किस मेथड की, तो हम हमें रिक्वायर्ड है वीडियो सर्विस इंप्लीमेंटेशन क्लास की, ये सेव मेथड की, जिसके पास हमें वीडियो का मेटा डेटा मिल रहा है एंड हमें एक फाइल मिल रही है। ये एक्चुअल ये जो मल्टी पार्ट फाइल ऑब्जेक्ट है ये हमारे फाइल को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो हम इससे फाइल का डेटा निकाल सकते हैं, साथ ही साथ में हम फाइल का इनपुट स्ट्रीम निकाल सक, सक, सकते हैं जहाँ से हम डेटा को राइट कर सकते हैं। चलो भाई सब आ जाते हैं, कुछ स्टेप्स में काम करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, आ, हम यहाँ पे पाथ क्रिएट करेंगे, किस फोल्डर में डेटा को अपलोड करना है, तो हमें फोल्डर का पाथ चाहिए होगा, तो हम फोल्डर पाथ क्रिएट करेंगे एंड then हम फोल्डर का path with file name and type create करेंगे, मतलब बनाएंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, फाइल को चाहो तो आप इसको प्रिंट कर सकते हो, वो तो बात की बात है। हम फाइल को अपलोड करेंगे, मतलब अपने सर्वर पे फोल्डर के अंदर डालेंगे, तो कॉपी करेंगे फाइल को to the folder, to the फोल्डर या बोले तो हम जो हमारी folder path with file name होगा इस पे डेटा कॉपी करेंगे और जैसे कॉपी करेंगे अपने आप से फाइल्स क्रिएट हो जाएंगी। एंड साथ ही साथ में हमें फोल्डर वगैरह भी देखना पड़ेगा, तो वो सब चीज़ अभी हम लोग देखेंगे कैसे करेंगे। उसके बाद जब हमारे पास एक फाइल, ऑब्वियसली बात फाइल जब हमारी कॉपी हो जाएगी हमारे फोल्डर के अंदर, तब हम लोग क्या कर सकते हैं, वीडियो मेटा डेटा बना सकते हैं, वीडियो मेटा डेटा बना सकते हैं एंड then हम मेटा डेटा को मेटा डेटा को सेव कर सकते हैं अपने डेटाबेस के अंदर। इतना काम हमें अपलोड करने के लिए करना पड़ेगा। चलो भाई स्टार्ट करते हैं स्टेप बाय स्टेप। हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये फाइल जो ऑब्जेक्ट हमें मिल रहा है इसके पास बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी, मैं बताता हूँ कैसे। हम इस फाइल से एक्चुअल फाइल का नाम निकाल सकते हैं, string file name and equal to file dot get original file name. ये क्या करेगा, ये हमारे एक्चुअल जो file suppose A B C dot P N G या A B C dot M P four file आ रही होगी तो ए बी सी रिटर्न कर देगा। यस, तो it will return actually a file name, original file name, original file name. अब देखो समझते जाओ बात, हमारे पास फाइल नेम मिल गई। चलो फाइल नेम, अगर हम चाहते हैं कि इस फाइल को नेम, इस फाइल नेम को कुछ यूनिक दूसरा फाइल नेम रख सकें, तो हम यहाँ पे फाइल नेम को यूनिकली जनरेट कर सकते हैं, बहुत सारा काम कर सकते हैं। एंड uh, कुछ हम यहाँ पे I think content content type भी निकाल सकते हैं, string content type file dot get content type. तो एग्जैक्टली इस फाइल से हम कंटेंट टाइप भी निकाल रहे हैं कि एक्चुअली जो हमारे पास फाइल आ रही है उसका कंटेंट टाइप क्या है, ठीक है। एंड और भी चीज़ें निकाल सकते हैं जैसे आपको रिक्वायर्ड है। ये देखिए इनपुट स्ट्रीम डेटा को राइट करने के लिए, तो अगर आपको डेटा राइट रीड करना होगा तो हम इनपुट स्ट्रीम नाम से एक वेरिएबल लेंगे, इनपुट स्ट्रीम, और हम file dot get input stream निकाल लेंगे, एज सिंपल एज that, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें हम लोग करेंगे। साथ ही साथ में ये सब चीज़ जो है, क्योंकि हम फाइल से रिलेटेड काम कर रहे हैं तो आई ओ एस आई ओ एक्सेप्शन हमेशा आएगी, तो हम क्या करेंगे, सब चीज़ को मैं ट्राई कैच के अंदर रख दूंगा, ट्राई एंड आईओ एक्सेप्शन को हम प्रॉपरली हैंडल कर लेंगे जो हमें करना होगा। और फिलहाल तो हम E dot print stack trace कर दे रहे हैं। ओके, सो ये तीन चीज़ मिलेगी। अगर आपको कुछ और चाहिए तो file dot get content type, अच्छा बाइट्स का एरे चाहिए तो आप बाइट निकाल सकते हो, गेट नेम निकाल सकते हो, रिसोर्स निकाल सकते हो, ठीक है। एनीथिंग दैट यू वांट, आपको लगे भाई ये यूजफुल है तो उसको आप निकाल सकते हो। हम लोग का काम गाइस इन तीन से हो जाएगा, ठीक है। अब हम बनाते हैं फाइल। तो हम क्या करेंगे, हम फाइल को बनाने के लिए सबसे पहले ऑब्वियसली बात हमें फोल्डर चाहिए होगा। हमें क्या चाहिए, फोल्डर। तो फोल्डर को स्टैटिकली हम अपने सोर्स कोड के अंदर नहीं डालेंगे। फोल्डर को, फोल्डर का नाम क्योंकि बाद में हम चेंज भी कर सकते हैं, हो सकता है कि आप अपने एप्लीकेशन को कहीं दूसरी जगह पे ले जा रहे हो, फोल्डर का नाम चेंज हो, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, फोल्डर का नाम डाल देंगे एप्लीकेशन और प्रॉपर्टीज फाइल में। यहाँ पे हम डाल देंगे वीडियो फाइल, या आप डाल सकते हो files dot video and then आप स्लैश या अपलोड या वीडियोस स्लैश, कुछ ऐसे फाइल का नाम हम डाल देंगे, वीडियो वीडियो स्लैश, ठीक है। अब इससे क्या होगा, इससे हमारा फ़ायदा ये होगा कि हम इस चीज़ को हम लोग डायनेमिकली रिपीट कर सकते हैं। डायनेमिकली कह सकते हो कि हम मतलब ये डायनेमिक है, अगर हम चेंज करना चाहें तो हमें अपने Source Code के अंदर नहीं चेंज करना होगा, हम अपने प्रॉपर्टीज़ फाइल के अंदर चेंज कर देंगे और इंटरनली हमारा सारा चेंज हो जाएगा इम्प्लीमेंटेशन। तो फाइल्स डॉट वीडियो हम आएंगे, इस प्रॉपर्टी की वैल्यू हम ऊपर फेच कर लेंगे यहाँ पे। तो हम लिखेंगे यहाँ पे एक वेरिएबल ले लो, स्ट्रिंग फाइल या फोल्डर या डायरेक्टरी ले लो ना, dir, and then हम यूज़ करेंगे वैल्यू एनोटेशन, और इन वैल्यू एनोटेशन हम एक्सप्रेशन वेरीफाई लिख देंगे आप फाइल्स डॉट वीडियो। अपने आप से spring boot क्या करेगा, प्रॉपर्टीज फाइल में से फाइल्स डॉट वीडियो की वैल्यू इस dir के अंदर ला के रख देगा। एंड uh, हम इसके बाद, इसके बाद बहुत सारी चीज़ कर सकते हैं, बट uh, हम इस पाथ को थोड़ा सा क्लीन करेंगे। हो सकता है डबल स्लैश आ गया हो, या हो सकता है कि हमारे पास एक्स्ट्रा स्लैशेस आ गए होंगे, डॉट आ गया हो, डबल डॉट आ गया हो। सो हम यहाँ पे आएंगे, यूज़ करेंगे string utils dot clean path और अपना पाथ पास कर देंगे, that is a D I R. और या काम करो, डी I R तो हमें पता है यार ठीक ही होगा। हम क्या करते हैं, अपने इस फाइल नेम को यहाँ पास कर देते हैं। इससे क्या होगा, फाइल नेम में अगर कुछ अनवांटेड कैरेक्टर वगैरह आ रहा होगा तो यूटिल्स डॉट क्लीन पाथ क्या करेगा, पाथ को क्लीन कर देगा, ठीक है। डी I R को भी क्लीन कर सकते हैं, हो सकता है अनवांटेड स्लैश वगैरह आ रहा हो तो डी I R को भी हम क्लीन करके यहाँ पे निकाल सकते हैं, clean file path, clean file path. तो हम यहाँ पे पास कर देते हैं clean file, clean file name, and एक चीज़ और बना लेते हैं, स्ट्रिंग डॉट क्लीन और folder and then string utils dot dot clean path and D I R में भी हम यहाँ यूज़ करेंगे। अब हमारे पास देखो फाइल नेम भी है, फाइल फोल्डर भी है। अब इन दोनों को कंबाइन करेंगे। कंबाइन करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे यूज़ करेंगे पाथ डॉट गेट, और हम यहाँ पे पास कर सकते हैं अपना पहले फोल्डर, then comma लगा के हम यहाँ पास कर देंगे और फाइल क्लीन फाइल नेम, और हमें मिल जाएगा path. So this path is actually a folder as well as file name, मतलब फोल्डर और फाइल नेम को कंबाइन करके हमें पाथ की रिप्रेजेंटेशन मिल चुकी है। अगर हम चाहें तो इसको चेक करने के लिए हम एस आउट करके कंसोल पे चेक कर लेंगे। बढ़िया तरीका है कि आप यहाँ पे लॉगर यूज़ करो, बट हमने प्रिंट कर दिया पाथ को। ज़रा रन करते हैं, let's see. अच्छा, यहाँ से ठीक है, ओके, हमें क्या करना पड़ेगा इसको टेस्ट आउट करने के लिए, will have to create a controller. तो हम यहाँ पे कंट्रोलर क्रिएट कर लेते हैं। हम आ जाते हैं अपने मेन पैकेज पे, एक क्लास बनाते हैं कंट्रोलर्स नॉम नॉम फाइल कंट्रोल देते हैं या वीडियो कंट्रोल दे दो, हाँ वीडियो कंट्रोलर। एंड यहाँ पे हम यूज़ करेंगे REST controller and again request mapping, request mapping में हम यूज़ करेंगे A P I slash slash A P I slash V one slash A P I slash V one slash videos, ठीक है। और वीडियोस को क्रिएट करने के लिए सिंपल एक मेथड बना दो, रिटर्न में हम रिस्पॉन्स एंटिटी यूज़ कर रहे होंगे एंड यहाँ पे हम एक कस्टम मैसेज नाम से क्लास बनाएंगे, message, custom message, custom success message या custom error message depending upon क्या आपको बनाना है, एंड क्रिएट। एंड यहाँ पे it is a post mapping, ये पोस्ट मैपिंग होगी। बस पोस्ट मैपिंग हम इस यूआरएल में पोस्ट मैपिंग या पोस्ट मेथड की रिक्वेस्ट भेजेंगे, अपने आप से हमारा ये क्रिएट वाला चल जाएगा। और ये एक्सपेक्ट क्या कर रहा होगा, ये एक तो रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट परम में हमारी फाइल, वीडियो फाइल या फाइल जो हमें मल्टी पार्ट के अंदर मिल जाएगी, फाइल के अंदर मिल जाएगी। एंड साथ ही साथ में मेटा डेटा में हम लोगों ने क्या क्या लिया था, डिपेंड्स कि आपने, आपने जो लिया हो, बट हम लोगों ने वीडियो के अंदर ले रखा था टाइटल डिस्क्रिप्शन, इससे काम हो जाएगा, टाइटल डिस्क्रिप्शन से काम हो जाएगा। तो इसको भी हम as a form query parameter ही ले लेते हैं। एक तो टाइटल जो हमें स्ट्रिंग टाइटल के अंदर मिल जाएगा, साथ ही साथ में हम एक चीज़ और डिस्क्रिप्शन भी ले लेते हैं, request param and next description, जो कि हमें यहाँ पे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, एज सिंपल एज that. और यहाँ पे हम करने वाले हैं प्रोसेसिंग, that means हम यहाँ यूज़ करने वाले हैं सर्विस। तो यहाँ पे हम ऑटो वायर करते हैं प्राइवेट और वीडियो सर्विस, वीडियो सर्विस बना लेते हैं डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर, जिससे ऑटो वायरिंग अपने आप से हो जाएगी। नाउ अब हम एज सिंपल एज that हम क्या करेंगे, यहाँ पे बात को समझते रहिए। पहले तो हम अभी, अभी के लिए रिटर्न कर देते हैं नल, बाद में हम इस रिटर्न को सही करते रहेंगे। यहाँ पे हम यूज़ करते हैं अपनी video service dot save and यहाँ पास कर देते हैं वीडियो का ऑब्जेक्ट हमें पास करना है। तो वीडियो को ऑब्जेक्ट पास करने के लिए ऑब्वियसली बात हमारे पास वीडियो ऑब्जेक्ट होना चाहिए। दूसरा हमें फाइल पास करनी है, तो दूसरा फाइल पास कर देते हैं। वीडियो के साथ साथ फाइल को भी पास करना है, तो फाइल पास कर देते हैं। ओके, नाउ अब वीडियो ऑब्जेक्ट हमें चाहिए होगा, तो हम क्या करते हैं, let's create a video object, video and एक वीडियो ऑब्जेक्ट हमने बना लिया। इसके अंदर जो जो इन्फॉर्मेशन सेट कर देते हैं, जो नहीं है कोई टेंशन वाली बात नहीं। और सेट टाइटल है हमारे पास, तो यहाँ पे टाइटल सेट कर देंगे and video dot set डिस्क्रिप्शन है हमारे पास तो डिस्क्रिप्शन सेट कर देंगे। और आईडी हम एक रैंडम जनरेट कर लेते हैं, set video ID and U I D dot random U I D dot to string. तो ये तीन चीज़ें हमारे पास थी। एक हमने रैंडमली जनरेट किया आईडी, दूसरी टाइटल डिस्क्रिप्शन हमें मिल रहा था एज अ क्वेरी पैरामीटर तो हमने पास कर दिया था। चलो भाई यहाँ तक तो बहुत बढ़िया है। यहाँ पे हम लोग सेम मेथड हम लोगों ने कॉल कर लिया एंड जब हम लोग सेम मेथड कॉल किया तो इंप्लीमेंटेशन के मुताबिक ये वाला चल रहा होगा। क्या हमें पाथ ये एक्यूरेट पाथ दे रहा है कि नहीं दे रहा है, इसको चेक करने के लिए हम लोग चलाएंगे। उससे पहले हमें एक कस्टम एरर मैसेज बनाना पड़ेगा। So let create, let's create custom error message in the package. Package controller नहीं होगा, पे लोड ले लो, पे लोड इस पैकेज के अंदर हम लोग बनाएंगे, यस ठीक है। सो हमारे पास पे लोड नाम से एक पैकेज आ गया एंड यहाँ पे क्लास आ चुकी है। अब हम क्या करेंगे, सिंपल जो भी इसका होगा भाई प्रॉपर्टीज होंगी सारे, all are all are constructor होंगे, नो आर कंस्ट्रक्टर होंगे, गेटर्स होंगे एंड सेटर्स होंगे। बस मुझे इतना चाहिए। बिल्डर के लिए आप बिल्डर बना लो, ठीक है। एंड इसके अंदर क्या क्या रखने वाले हैं, क्योंकि कस्टमर एरर मैसेज है तो ऑब्वियस बात हमारे पास एक होगा प्राइवेट स्ट्रिंग मैसेज। एक्चुअली क्या होने वाला है, प्राइवेट स्ट्रिंग स्टेटस कोड मैं रख दूंगा, अगर आपको रखना है तो रख सकते हो, अदरवाइज मैसेज के बाद ये रिक्वेस्ट सक्सेस रही है या फिर एरर रही है, तो उसके लिए हम एक boolean success by default message request false रखते हैं। ये दो चीज़ हम अपने कस्टम मैसेज के अंदर रख देंगे। नाउ अब हम लोग इसको यूज़ करेंगे कंट्रोलर के अंदर। और यस, अभी हमें रिटर्न नहीं करना, तो रिटर्न करेंगे तो कस्टम एरर मैसेज बना लेंगे बाद में जब एकदम फिनिश कर रहे होंगे। दैट्स इट. अब हम लोग टेस्ट करते हैं इस कंट्रो, इस वाले मेथड को टेस्ट करते हैं, अपने क्रिएट वाले मेथड को। ओके, सो हम लोगों ने यहाँ पे रन कर दिया अपना एप्लीकेशन। नाउ अब इसको टेस्ट करते हैं। टेस्ट करने के लिए हम चलते हैं पोस्टमैन के अंदर। हमारा पोस्टमैन कहाँ गया, पोस्टमैन ये रहा। एंड यूआरएल हमारा है लोकल होस्ट 8083 है शायद, नहीं है 8083 है। एक बार हम चेक कर लेते हैं यार। हमारा जो आई थिंक पोर्ट है वो 8080 ही है, तो हम यहाँ पे आते हैं 8080 एंड देन इसको हटा दो सब। A P I slash V one slash videos पे हमें करना है पोस्ट मेथड, और साथ ही साथ में हमें कुछ चीज़ें भेजनी है। क्या क्या भेजनी है आप देखते रहो। हम लोग को डेटा में बॉडी में मैं भेजूँगा और एक तो फाइल भेजूँगा, तो अगर आपको ये नहीं मिल रहा होगा कुछ ऐसे या फिर ये नहीं होगी, ठीक है, ये प्रॉपर्टी नहीं हुई, तो आप यहाँ पे आइएगा, फॉर्म डेटा चूज़ करिएगा और यहाँ पे आप फाइल चूज़ करिएगा और एक फाइल वीडियो फाइल यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा फाइल पे जा करके। तो new file from the local and downloads में अगर हमारे पास कोई फाइल है वीडियो फाइल तो हम इसको चूज़ कर लेंगे, ये रही फाइल, ओपन कर लेंगे, ठीक है। एंड देन वीडियो का टाइटल हमारे पास आ जाएगा, टाइटल तो टेक्स्ट ही होगा, this is title of the video and then description होगा, ओके डिस्क्रिप्शन एंड डिस्क्रिप्शन में लिख देते हैं this is a video description, this is video डिस्क्रिप्शन, ठीक है, एंड सेंड करते हैं। यस, आप देखो ये कह रहा है रिक्वेस्ट एंटिटी टू लार्ज, मतलब I think file के साइज़ बड़ी है। इस फाइल की साइज़ हम लोग एडजस्ट भी कर सकते हैं। आ, फाइल के साइज़ एडजस्ट बहुत आसानी से हो जाएगी। Let's see, हम आ जाएंगे अपने कोड के अंदर। इसको थोड़ा सा हम लोग क्या करते हैं यार, कोड को टेस्टिंग वाले के बगल रखते हैं, यस यहाँ पे, एंड ओपन करते हैं एप्लीकेशन प्रॉपर्टीज़, और यहाँ पे कुछ प्रॉपर्टीज़ हम लोग लगाते हैं, ठीक है। हम लगाएंगे दो प्रॉपर्टी लगाएंगे, एक लगाएंगे spring dot servlet dot multipart dot max file size, जो कि मैं रखूँगा यहाँ पे वन थाउजेंड एम बी, मतलब ऑलमोस्ट एक जी बी के आसपास। आप इसको एडजस्ट कर लीजिए अपने प्रोजेक्ट के अनुसार। दूसरा spring dot servlet dot multipart dot max request size, request size भी हमने उतना ही रखी है जब जितनी हमने रखी है अपनी सर्वलेट की मल्टीपार्ट की max size, max file size, ठीक है। तो आप इसके बारे में देख सकते हो, मैंने कमेंट करके लिख भी दिया है कि maximum file size allowed for the single file upload, तो यहाँ पे एमबी में मैंने स्पेसिफाई कर दिया। Maximum request size allowed for the multipart data request, तो ये भी आपने एमबी में स्पेसिफाई कर दिया। तो वन टू थ्री फोर, मतलब हाँ one thousand M B almost G B के आसपास। उसके बाद एक बार हम एप्लीकेशन रीस्टार्ट करते हैं, then again हम एप्लीकेशन को रीस्टार्ट कर लिया हमने, हम लोग सेंड करते हैं एंड यस आप देखो यहाँ पे स्टेटस कोड ओके आ चुका है, क्योंकि हम लोगों ने रिस्पॉन्स में नल भेजा था। अब नल भेजा तो हमें यहाँ पे डेटा कुछ मिलेगा नहीं, बट हमें देखने वाली बात यह है कि हमारा बैकएंड में क्या आउटपुट है। आ जाते हैं यहाँ पे। सो, अगर हम अपने बैकएंड का कंसोल चेक करते हैं तो आप देखो यहाँ पे हमारे पास जो पाथ मिल रहा है ये पाथ मिल रहा है, ठीक है। This is a folder जहाँ पे हमें वीडियो अपलोड करनी है। दूसरी यहाँ पे आप देखो ये हमारे फाइल का नाम है डॉट एम पी फोर, ठीक है। अगर कुछ ये और जाननी है या कुछ ये और आपको वेरीफाई करनी है तो अपने सर्विस के अंदर आ जाओ एंड सर्विस में हाँ, जैसे हमने पाथ प्रिंट किया था वैसे ही आप देखना चाह रहे हो what is actually a content type of the video या जो फाइल हमारे पास आ रही है, तो आप यहाँ पे कंटेंट टाइप को प्रिंट करके चेक कर सकते हो। लर्निंग पर्पज़ के लिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया चीज़ है। एक चीज़ आपको और बताता हूँ, अभी सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने रन किया एंड यस आप देख सकते हो हमारा जो कंटेंट टाइप है video slash M P four है। If you want तो आप यहाँ पे डीबगर भी लगा सकते हो। Let's see, मैं डीबगर लगाना भी बता देता हूँ। अपने एप्लीकेशन को बंद करेंगे, then हम लगाएंगे और ब्रेक पॉइंट, ठीक है। सो हम यहाँ पे ब्रेक पॉइंट ब्रेक पॉइंट लगा देते हैं, या फिर नीचे वाले यहाँ पे लगा दो ब्रेक पॉइंट, आप लगा दो नल रिटर्न से पहले लगा दो, ठीक है। उसके बाद अपने एप्लीकेशन को डीबग मोड में रन करो, ठीक है। डीबग मोड में रन कर दिया मैंने। अब आएंगे रिक्वेस्ट भेजेंगे, ओके सो इस तरफ है, यस रिक्वेस्ट भेजेंगे एंड आप देखो हमारा ब्रेक पॉइंट पे हमारा एप्लीकेशन रुक चुका है। मतलब अब हम यहाँ पे एनालाइज कर सकते हैं कि हमें एक्चुअली डेटा क्या क्या मिल रहा है, सब चीज़ क्या मिल रही है। तो आप देखो हमारे पास एक दिस मिल रहा है जो कि वीडियो सर्विस इंप्लीमेंटेशन का ऑब्जेक्ट है, दूसरा हमारे पास एक वीडियो का ऑब्जेक्ट मिल रहा है और हमारे पास एक फाइल मिल रही है।
मतलब आप देखो तो एक्चुअली हमारे पास इस वीडियो का ऑब्जेक्ट मिल रहा है, इस फाइल का ऑब्जेक्ट मिल रहा है एंड साथ ही साथ में हमारे दिस का भी ऑब्जेक्ट मिल रहा है। अगर हम देखें, ढंग से देखते हैं, सो आप देखोगे यहाँ पे दिस को ओपन करते हैं तो दिस में देखो आपको डी I R मिल रहा है, ये वाला डी I R मिल रहा है जिसमें वीडियोस वैल्यू आ चुकी है। अगर हम वीडियोस, वीडियो को देखें तो वीडियो में आप देखो एक वीडियो की आईडी आ चुकी है, वीडियो का टाइटल आ चुका है, डिस्क्रिप्शन आ चुका है, कंटेंट टाइप अभी नल है क्योंकि आपने भेजा नहीं था अपने कंट्रोल से। कंटेंट टाइप के साथ साथ फाइल पाथ भी अभी नल है, बाद में हम इसको सेव करेंगे डेटाबेस के अंदर तो इसमें चेंजेस करेंगे। नेक्स्ट आपके पास मल्टी पार्ट में क्या क्या है, मल्टी पार्ट फाइल के ऑब्जेक्ट में क्या क्या है, आप इसको ओपन करो एंड आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे पास दो इन्फॉर्मेशन है, एक तो फाइल नेम है जो आ रही है, साथ ही साथ में पार्ट है, पार्ट के अंदर कंटेंट होगा भाई। ओपन करो, देखो हमारे पास फाइल आइटम है, लोकेशन है, फाइल आइटम को ओपन करते हो तो आपके पास कंटेंट टाइप मिल रहा है, इस फॉर्म फील्ड फॉल्स है, फाइल नेम मिल रहा है, साइज मिल रही है, बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल रही है, ठीक है। रिपोजिटरी भी मिल रही है एंड हेडर भी मिल रहा है, ठीक है। लोकेशन देखो तो आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल रही है। तो इस हिसाब से आप कहने का मतलब आप डीबग करके भी आप काम कर सकते हो। एंड फाइनली आप क्या करो, अपने प्रोजेक्ट को, अपने डीबगर को रेज्यूम कर दो, रेज्यूम प्रोग्राम, आपका रेस्पॉन्स यहाँ पे मिल जाएगा। सो आप ये यूज़ कर सकते हो एंड I don't think इसकी ज़रूरत है हमें यार, इसको बंद कर दो, ठीक है। तो I think इसको क्लोज कर देते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं। चैट जीपीटी की ज़रूरत होगी तो मैं आपको बता दूंगा, अभी तो बहुत सिंपल सिंपल पेज चल रहा है। ओके, एक चीज़ मैं और करूँगा यार, मैं क्या करता हूँ, हमारे सिस्टम में डी I R नाम से फोल्डर तो बना ही नहीं होगा, तो हमें चेक करना पड़ेगा कि फोल्डर नहीं है तो हमें फोल्डर क्रिएट करना है। कोई ज़रूरी डी I R या फिर वीडियोस, जो भी फोल्डर, जिस फोल्डर के अंदर आप फाइल को अपलोड करना चाह रहे हो वो अगर फोल्डर है ही नहीं, सो उस केस में क्या करना है, क्रिएट करना है। तो मैं यूज़ करूँगा बीन लाइफ साइकिल, क्योंकि एक तरीका है ये, ये जो वीडियो सर्विस इंप्लीमेंटेशन है ये हमारी ऑब्वियसली सर्विस है, एक कंपोनेंट है हमारे स्प्रिंग का। तो हम यहाँ पे एक मेथड यूज़ करेंगे पब्लिक वॉइड इनिट, और ये इनिट मेथड को हम चला देंगे at the rate post construct. जैसे ये बीन क्रिएट होगी फॉर द इनिशियलाइजेशन पर्पस हमारा ये वाला मेथड चल जाएगा। और इस, इस मेथड के अंदर हम क्या करेंगे, चेक कर लेंगे इफ अगर हमारे पास सबसे पहले एक फाइल का ऑब्जेक्ट बनाओ, file, file is equal to new file, और हम यहाँ पे डी I R पास कर देते हैं, ठीक है। सो इफ अगर ये वाली फाइल मतलब ये वाला फोल्डर नहीं एग्जिस्ट कर रहा है तो हम यहाँ लिखेंगे नॉट फाइल डॉट एग्जिस्ट, अगर नहीं कर रहा है तो इन दैट केस हम क्या करेंगे, file dot M K D I R, file dot M K, M K D I R pass कर देंगे एंड इस आउट दे देंगे फाइल या फोल्डर क्रिएटेड, फोल्डर क्रिएटेड। ये सिर्फ एस आउट मैंने ऐसे दिया है जिससे हमें लॉग्स मिलते रहे। आप यहाँ पे लॉगर यूज़ कर सकते हो, अगर आपको होगे तो लॉगर की वीडियो में बना दूंगा। नाउ अगर ये नहीं फाइल एग्जिस्ट कर रही है ऑलरेडी, दैट मीन्स हमारे पास फोल्डर ऑलरेडी क्रिएटेड है, तो हम इसको चेक करने के लिए यहाँ पे चेक कर सकते हैं folder, folder already created, folder already created. Okay, so ये हमारे रूट में फोल्डर बन जाएगा आई थिंक। एक बार मैं रन करता हूँ, सो कंसोल बस चेक करिएगा आप लोग, ठीक है।
यस, सो आप देखो फोल्डर क्रिएटेड, मतलब फर्स्ट टाइम में फोल्डर क्रिएट हुआ है एंड फोल्डर क्रिएट हुआ होगा हमारा रूट, रूट फोल्डर के अंदर। सो एक बार मैं रीलोड करता हूँ यहाँ से, reload from the disk and एक बार फिर से रीलोड करिए, नॉट गेट, रीलोड करिए, ठीक है। सो हम लोग चलते हैं ज़रा अपने फाइंडर में चेक करते हैं। तो ओपन इन फाइंडर एंड इसको ओपन करो। यस, आप देख सकते हैं यहाँ पे वीडियोस नाम से एक फोल्डर ऑलरेडी आ चुका है। ये भी रिफ्लेक्ट कर जाएगा थोड़ी देर में, आपके इंटेलिजे आइडिया में भी रिफ्लेक्ट कर जाएगा, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यस, ये देखो यहाँ पे रिफ्लेक्ट कर चुका है। अगर दोबारा आप अपनी एप्लीकेशन को रन करोगे, सो इन दैट केस आपके पास फोल्डर ऑलरेडी क्रिएटेड है, मतलब फोल्डर आपके पास बना हुआ तो आपको को, कोई टेंशन नहीं है। देखो फोल्डर ऑलरेडी क्रिएटेड, तो ऑर्डर मैंने क्यों लिख दिया, ऑलरेडी, ऑलरेडी क्रिएटेड, तो ऑलरेडी क्रिएटेड है। दैट मीन्स अगर आपने दोबारा से रन कर दिया तो फोल्डर ऑलरेडी क्रिएटेड है, आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है इन दैट केस। देखो सो फर्स्ट टाइम में अपने आप से फोल्डर बन जाएगा। अब फोल्डर सब फोल्डर कितना भी हो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो ये मेथड क्या करेगा, जब भी इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया जाएगा तो फोल्डर अपने आप से क्रिएट हो जाएगा। फोल्डर जब क्रिएट हो जाएगा तो हम फाइल को यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं इस पाथ पे। किस पाथ पे? इस वाले पाथ पे। तो सिंपल है, फाइल को कैसे अपलोड करना है। फोल्डर हमारा बन चुका है, ये हमारा फोल्डर वाला पाथ एंड ये हमारा फाइल वाला पाथ, फाइल पाथ, ठीक है, ये हमारा फाइल पाथ है एंड ये है हमारा folder path and file with path या फोल्डर विद फाइल, ये है folder path with file name. तो हम इसी फाइल पे, अब इस पाथ पे हमें क्या करना है, किस पाथ पे, नीचे वाले पाथ पे, इस पाथ पे हमें फाइल को कॉपी करना है। कैसे, देखो सिंपल यहाँ पे आएंगे, हमारे पास फाइल्स नाम से क्लास है, उसके पास कॉपी मेथड है। अब यहाँ पे तीन चीज़ें हमें देनी है, ठीक है। क्या क्या दे सकते हैं हम, टारगेट दे सकते हैं, तो हम कहेंगे ठीक है, हम्म, तीन चीज़ देंगे। सबसे पहले देंगे इनपुट स्ट्रीम, कहाँ से डेटा कॉपी करना है, तो इनपुट स्ट्रीम आप देखो ऊपर हमने निकाल रखा ऑलरेडी, ये देखो ये इनपुट स्ट्रीम पास कर देंगे यहाँ पे, इनपुट स्ट्रीम कहाँ पे कॉपी करना है, तो हम कहेंगे इसी पाथ पे कॉपी कर दिए। और एक हमें यहाँ पे कॉपी ऑप्शन देना है कि मान लो पहले से हमारे पास फाइल है तो क्या ऑप्शन यूज़ करोगे, ओवरराइट करोगे, क्या करोगे। तो हम यहाँ पे हमारे पास स्टैंडर्ड कॉपी ऑप्शन है, इसके पास कई सारे कॉन्स्टेंट्स हैं। देखो replace existing, copy attributes, atomic moves, ठीक है। तो हम यहाँ पे रिप्लेस एग्जिस्टिंग यूज़ करेंगे कि अगर है भाई तो उसको रिप्लेस कर देना। और इतना अगर सबको सही रहा दैट मीन्स फाइल आपकी अपलोड हो चुकी है। फाइल अपलोड हो चुकी है तो हम क्या कर सकते हैं, अगर फाइल अपलोड हो चुकी है तो हम वीडियो मेटा डेटा क्रिएट कर सकते हैं। और ऑब्वियसली बात हमारा वीडियो देखो मिल रहा है, वीडियो का ऑब्जेक्ट हमें मिल रहा है, तो हम इसी वीडियो को यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज अगर हमारे पास ये डीटीओ होता तो हम एक एंटिटी क्रिएट करके फिर सेव करते, अगर होता तो। बट हमारे पास ऑलरेडी वीडियो है, तो मैं वीडियो में क्या करूँगा, डॉट सेट कंटेंट टाइप, जो हमें कंटेंट टाइप मिल रहा है उसको सेट कर देंगे वीडियो का। देन आई थिंक हमारे पास क्या क्या था, सब चीज़ सेट हो चुका है वीडियो में। देखें एक बार चेक कर लूँ।
ठीक है, हमारे पास आईडी ऑलरेडी है, हमारे पास टाइटल ऑलरेडी है, डिस्क्रिप्शन ऑलरेडी है, कंटेंट टाइप ऑलरेडी है, पाथ हमारे पास सेट करना है। सो लेट्स सेट, हम यहाँ पे video dot set path use करेंगे और पाथ में अपना पाथ मतलब फोल्डर विद फाइल को हम स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके सेट कर देंगे। एंड देन फाइनली हम रिपोजिटरी को यूज़ करके सेव कर देंगे इसको। तो रिपोजिटरी को हम यहाँ पे ऑटो वायर कर लेते हैं, ठीक है। Let's auto wire repository, private video repository, repository and auto wire use कर लो, चाहे आप कंस्ट्रक्टर बना लेते हैं विद दिस फील्ड, तो हम बना लेते हैं भाई कंस्ट्रक्टर। हम सिर्फ ये यूज़ करेंगे, ये नहीं यूज़ करेंगे, यस, ठीक है। सो अब हम लोग यहाँ पे, यहाँ पे सेव करेंगे अपने मेटा डेटा को, फाइल या repository, video repository dot save and अपनी वीडियो पास कर देंगे, सेव हो जाएगी। और रिटर्न हमें क्या करना है, रिटर्न हमें वीडियो करनी है, एक्चुअल वीडियो। तो इन दैट केस हमें जो वीडियो मिली है उसको हम रिटर्न कर देंगे, तो इसी में डायरेक्टली रिटर्न कर दीजिए, ठीक है। अगर कोई एरर आती है तो ऑब्वियस ही बात है, इन दैट केस हम यहाँ पे रिटर्न कर सकते हैं नल, रिटर्न नल कर सकते हैं, और एक्सेप्शन आ जाएगी तो उस हिसाब से हम देख सकते हैं कि ये रिटर्न क्या कर रहा है, ठीक है। सो हमें नल मिलेगा अगर कोई एक्सेप्शन आती है इन दैट केस, या फिर हम कोई मैसेज रिटर्न कर सकते हैं डिपेंडिंग, या फिर इस एक्सेप्शन को हैंडल भी कर सकते हैं डिपेंडिंग कि भाई क्या हो रहा है, ठीक है। सो इस हिसाब से हम लोग काम कर सकते हैं। ओके, नाउ अब हम लोग चेकआउट करते हैं, ज़रा यहाँ पे आते हैं, ठीक है। आई थिंक ये हमारा फिर से इधर कैसे आ गया, इसको हम पोस्टमैन के बगल में ले चलो, ठीक है। हाँ, पोस्टमैन में हम सेंड कर दें एंड लेट्स सी, ठीक है। सो आई थिंक हमने रीस्टार्ट नहीं किया था, एक बार रीस्टार्ट कर लो अपने एप्लीकेशन को, देन ठीक है, देन अगेन सेंड करो, आ जाओ यहाँ पे। आप देखो यहाँ पे हमारे पास कुछ हाइबरनेट की क्वेरी चली है, एंड हाइबरनेट की क्वेरी में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे insert into Y T videos, videos के अंदर डेटा इंसर्ट किया गया है, ठीक है। ओके, नाउ अब हम लोग जरा डेटाबेस पे पहले देखते हैं, देन हम वीडियोस फोल्डर के अंदर देखेंगे। तो डेटाबेस के लिए हम ओपन करेंगे वर्क बेंच, ठीक है, एंड अपने वीडियोस और स्कीमास में चलते हैं एंड लर्न में चलते हैं एंड टेबल्स में चलते हैं, वाई टी वीडियोस ये रहा, इसको हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं रोज़ को। एंड आप देखोगे तो यस, हमारे पास देखो डेटा आ चुका है, हमारे पास वीडियो आईडी आ चुकी है, कंटेंट टाइप आ चुका है, वीडियो डिस्क्रिप्शन आ चुका है, फाइल पाथ भी आ चुका है हमारे पास, देख सकते हो, एंड टाइटल भी आ चुका है। दैट मीन्स हमने जो जो स्टोर किया था वो सब आ चुका है। अगर हमारे पास वीडियो प्रोसेसिंग की कोई लाइब्रेरी होती तो वीडियो के अंदर से भी डेटा निकाल सकते थे हम लोग कुछ, ठीक है, जैसे वीडियो की ड्यूरेशन, स्टार्ट, एंड, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन निकाल करके एंड अपने डेटाबेस के अंदर सेव कर देते। वीडियो का फाइल पाथ भी आ चुका है, मतलब इस फोल्डर के अंदर इस फाइल नाम से हमारी वीडियो स्टोर हो गई। लेट्स सी, तो हम यहाँ आते हैं एंड फोल्डर को देखते हैं, फोल्डर को ओपन करेंगे। सो आप देखो यहाँ पे वीडियो हमारी आ चुकी है, दैट मीन्स वीडियो हमारी अपलोड हो चुकी है।
अब उसी हिसाब से हमें रिस्पॉन्स देना है कंट्रोलर के अंदर, तो लेट्स ओपन द कंट्रोलर। यहाँ पे आ जाते हैं जावा कंट्रोलर। यहाँ पे अगर सब कुछ सही हो गया तो ये हमें वीडियो रिटर्न कर रहा होगा, yes saved video, save video. तो हम चेक कर लेंगे इफ अगर saved video is double equal to null या फिर नॉट नल, अगर ये नल नहीं है इन that case हमारा वीडियो सेव हुआ है, तो आप रिटर्न कर सकते हो डायरेक्टली यहाँ पे। और response entity dot status obvious बात ओके होगा, तो आपको यहाँ पे H T T P status dot okay and then body में आप डाल सकते हो वीडियो को। ओके सो आई थिंक ठीक है। ये क्या कह रहा है? ओ, अच्छा, हमें मैसेज रिटर्न करना था यहाँ से, क्रिएट से हमें कस्टम मैसेज रिटर्न करना था। तो वीडियो इन्फॉर्मेशन, अगर आपको वीडियो की इन्फॉर्मेशन रिटर्न करनी है, यहाँ पे काम करो, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा दो, ठीक है, क्योंकि अभी हम यहाँ पे एल्स भी लगाएंगे ना, तो हमें एक और ऑप्शन रिटर्न करना होगा। सो अभी हमने इस केस में बॉडी वीडियो रखी है, दूसरे केस में हमें बॉडी दूसरी रखनी होगी। जैसे अगर नल आ गया, मतलब ये कंडीशन ट्रू नहीं हुई, इसका मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ हुआ सर्वर पे, और अगर गड़बड़ हुआ तो हम रिटर्न करेंगे रिस्पॉन्स एंटिटी डॉट स्टेटस में इस बार इंटरनल सर्वर एरर रिटर्न करूंगा, H T T P H T T P status dot internal server error, कुछ सर्वर की दिक्कत हुई है। एंड बॉडी में हम यहाँ पे कस्टम क्या था भाई, custom message dot builder dot message, message में यहाँ पे वीडियो नॉट अपलोडेड, ठीक है। अगर आपके पास एरर मैसेज होता तो आप एरर मैसेज डाल दे सकते हो, डिपेंड्स। एंड देन फाइनली एक चीज़ और हमें डालनी थी इसके अंदर, डॉट सक्सेस नहीं हो पाया। एंड देन फाइनली हम क्या करेंगे, डॉट बिल्ड, बिल्डर पैटर्न कुछ ऐसा ही कहता है। पैटर्न की मैंने वीडियोस बना रखी है, पूरी प्लेलिस्ट की नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप जाके एक्सेस कर लीजिएगा। बहुत सारे पैटर्न्स के अंदर मैंने डिस्कस कर रखे हैं। देन फाइनली हम सेमी कॉलन लगा देंगे। सो अगर वीडियोस हमारी अपलोड हो जाएगी तो हमें ओके मैसेज के साथ वीडियो की, वीडियो का मेटा डाटा मिल जाएगा, और अगर हमें कोई एरर आएगी तो हमें इंटरनल सर्वर एरर के साथ हमें मैसेज का मेटा डाटा, मतलब message video not uploaded with the success false message हमें मिल जाएगा। बाकी ये हमें ज़रूरत नहीं, क्योंकि या तो इफ चलेगा या तो एल्स चलेगा, ठीक है। एक चीज़ अभी और बताऊंगा, इसको पहले रीरन कर लेते हैं, देन ठीक है। ओके सो इसको हटा दो, इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है, सब बंद कर दो एंड आ जाते हैं यहाँ पे। देन अगेन हिट करते हैं सेंड, कुछ दिक्कत हो गई क्या? ओके सो वेट सेकेंड भाई, इसको बंद करो, नॉर्मल रन करो प्रोजेक्ट को।
ठीक है, आओ फिर से हिट करो सेंड। यस, सो आप देख सकते हो वीडियो अपलोड हुई होगी और वीडियो अपलोड होने के बाद स्टेटस ओके मिला है हमें और हमें वीडियो आईडी मिली है, this is our video ID and ये हमारा वीडियो का टाइटल है, ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन है, ये वीडियो का कंटेंट टाइप है और ये वीडियो का फाइल पाथ है। अब देखो यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आपके पास कोई ऐसा यूआरएल है जिस यूआरएल से आप वीडियो फाइल को एक्सेस कर सकते हो, तो आप वीडियो फाइल का यूआरएल भी आप यहाँ पे भेज सकते हो क्लाइंट को कि भाई इस यूआरएल से आप एक्सेस कर सकते हो। तो एक यहाँ पे वीडियो यूआरएल नाम से फाइल ऐड कर देंगे बाद में जब हम यूआरएल बनाएंगे, जिस फाइल जिस यूआरएल से स्ट्रीम हो सकती है वीडियो, तो उस यूआरएल को यहाँ पे ऐड कर देंगे। तो हमारे फाइल पाथ के साथ साथ हमारे पास वीडियो यूआरएल भी आ जाएगा कि भाई इस यूआरएल से आप वीडियो को एक्सेस कर सकते हो। यूआरएल बना देंगे और यहाँ पे सेंड कर देंगे, that's it, हमारा काम हो जाएगा। सो इन that case अगर कोई दिक्कत होती है, जैसे मान लो आपने फाइल नहीं भेजी, अगर मैंने सेंड कर दिया तो आप देखो वीडियो नॉट अपलोडेड, क्योंकि वीडियो आपने तो दिया ही नहीं, तो एक्सेप्शन आई जनरेट हुई हुई यहाँ पे वीडियो नॉट अपलोडेड, ठीक है, डायरेक्टरी नॉट एम्प्टी एक्सेप्शन आ गई वीडियो से। तो इस हिसाब से हम लोग काम कर सकते हैं। एंड डेटाबेस में तो हमारा डेटा आ ही रहा है, अगर मैं रिफ्रेश करूँ तो ये हमारा दूसरा डेटा आ चुका है, क्योंकि पहला वाला ऑब्वियस सी बात है एक बार हम लोगों ने और ट्राई कर रखा है। तो इस हिसाब से वीडियो को हम लोग अपलोड करेंगे। एंड वीडियो अपलोड सर्विस बन चुकी है, कंट्रोलर सर्विस भी बन चुकी, कंट्रोलर के अंदर हम लोगों ने एपीआईज बना दिया है। अब इसमें बहुत सारी चीज़ें अपने अनुसार आप कस्टमाइज़ कर सकते हो, जैसे मैंने बताया ना कि आप अपने हिसाब से वीडियो मेटा डेटा लगा सकते हो अपने अकॉर्डिंग। साथ ही साथ में अगर आपके पास वीडियो प्रोसेसिंग लाइब्रेरी है तो उसको आप लगा के काम कर सकते हो। और बहुत बार माइक्रो सर्विस आर्किटेक्चर होता है तो वीडियो अपलोड की एक अलग ही सर्विस होती है। ओके, सो अब इस वीडियो को हम लोग लंबी नहीं करते हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग क्या करते हैं, एक फ्रंट एंड बनाते हैं जहां से वीडियोस को अपलोड कर पाएंगे with the progress. Video upload हो रही है तो दिख रहा हो, ठीक है। तो हम लोग फ्रंट एंड से क्या करेंगे, इस एपीआई को यूज़ करेंगे, इस एपीआई को कॉल करेंगे अपनी वीडियोस को सेलेक्ट करके भेजने के लिए। एक बार जब हमारा अपलोड वाला पार्ट कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद हम लोग सिंपल क्या कर सकते हैं, video streaming बना सकते हैं, मतलब एपीआई बना सकते हैं जो जिसके आपसे हम वीडियो स्ट्रीम कर पाएँ। और असली चैलेंजिंग टास्क तो वही वीडियो को स्ट्रीम करना। एक चीज़ और, आपके पास एक और तरीका है कि अभी हमने क्या किया, हमने वीडियोज़ को अपने वीडियोज़ को सेव किया है अपने लोकल ड्राइव के अंदर, ठीक है। लोकल ड्राइव के अंदर मतलब कोई वीडियो अगर आप अपलोड, अपलोड करोगे तो लोकल ड्राइव के अंदर सेट हो जाएगी, यहाँ पे सेव हो जाएगी। एक और मैं करके दिखा देता हूँ। साथ ही साथ में आप चाहो तो अपने, आप ऐसा कोड लिख सकते हो यहाँ पे सेव के अंदर और अपनी सर्विस के अंदर, सेव के अंदर जो हमने यहाँ पे सर्विस बनाई है इम्प्लीमेंटेशन, आप ऐसी इंप्लीमेंटेशन प्रोवाइड कर सकते हो सेव के अंदर जो वीडियो को किसी दूसरे सर्वर पे स्टोर कर रहा हो, चाहे आप अमेजॉन एस थ्री यूज़ कर रहे हो, डिजिटल ओशन स्पेसेस यूज़ कर रहे हो, या बकेट्स वगैरह कोई यूज़ कर रहे हो, या आपका खुद का अगर सर्वर है जो सपोर्ट कर रहा है तो आप वहाँ पे भी सर्विस के अंदर, इस सर्विस के अंदर कोड लिख करके वहाँ पे भी अपनी वीडियोस को अपलोड कर सकते हो। तो ऐसे भी बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं जो अपने वीडियोस को थर्ड पार्टी सर्वर पे अपलोड करा देते हैं। तो यहाँ पे सर्विस आप यूज़ कर सकते हो, लिख सकते हो।
एक चीज़ और बता दूं कि हम ऐसा कोड लिख रहे हैं, ये पूरा पूरा लूजली कपल्ड कोड है। बाद में अगर चाहो तो आप इस वीडियो सर्विस इंप्लीमेंटेशन को अलग से चेंज कर सकते हो without modifying the rest of the code. तो आप ऐसा भी कर सकते हो क्योंकि हमने यहाँ पे स्पेसिफिकेशन तो अलग ही लिख दिया है। सो, ये डिज़ाइन पैटर्न बहुत तगड़ा डिज़ाइन पैटर्न है। ओके, सो इस वीडियो के अंदर इतना ही रखते हैं। हम लोगों ने अपलोड वीडियो वाला आई थिंक कंप्लीट कर लिया। बाकी वैलिडेशन वगैरह लगाना है तो आप वैलिडेशन के कंटेंट टाइप पे लगा सकते हो, कंटेंट पे लगा सकते हो, अलग अलग तरीके से वैलिडेशन लगा सकते हो। ये असाइनमेंट आपका है कि भाई आप वैलिडेशन लगाइए, कंटेंट टाइप चेक कर लीजिए कि भाई कंटेंट आ रहा है वो किस टाइप का है, दैट्स इट. अगर कंटेंट हमारा मैच नहीं कर रहा कंटेंट टाइप तो आप रिस्पॉन्स में एरर भेज दो, एज सिंपल एज that. Okay, चलो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हम लोग फ्रंट एंड बनाते हैं और अपनी वीडियोस को अपलोड करते हैं ब्राउजर से। ओके, बाय बाय। और हाँ यार, अगर आपने अभी तक वीडियोस देख रहे हो आप, तो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए भाई, क्योंकि आप अगर चैनल को सब्सक्राइब करते हो, लाइक करते हो तो हमें मोटिवेशन मिलता है, हम ऐसे वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।